यह है मॉनेटरी पॉलिसी और मॉनेटरी पॉलिसी टूल्स के ऊपर अपना अगला वीडियो, जहां पे हम डिस्कस कर रहे थे मॉनेटरी पॉलिसी के क्वांटिटेटिव टूल्स कि किस प्रकार से मॉनेटरी पॉलिसी का इस्तेमाल करके हम जो है पैसे की क्वांटिटी को मार्केट में चेंज कर सकते हैं, कैसे पैसे की जो क्वांटिटी है उसको मार्केट में चेंज किया जा सकता है। ये सारी की सारी बातें हम अभी तक इस सीरीज में करते आ रहे हैं और ये अपना अगला लेक्चर है। अभी तक हमने जो है कैश रिजर्व रेशियो डिस्कस कर लिया है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो डिस्कस कर लिया और repo rate डिस्कस कर लिया। इन दोनों को कंबाइन करके बोला जाता है लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, और लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के अंदर हमने repo rate को पूरे तरीके से डिस्कस कर लिया है। अब हम डिस्कस करने आ रहे हैं what is known as reverse repo rate. जो reverse repo rate होता है उसमें भी चार स्टेप्स होते हैं, जैसे हमने रेपो में देखा था वैसे ही रिवर्स रेपो में भी देख रहे हैं कि चार स्टेप्स होते हैं, लेकिन यहां पे थोड़ा सा उल्टा हिसाब चलता है। यहां पे जो सिस्टम है वो थोड़ा सा उल्टा चलता है। कैसे? इधर क्या हो रहा है, रेपो में हमने देखा था कि पैसे की जरूरत किसको थी, रेपो में पैसे की जरूरत बैंक को थी, आईसीआईसीआई को थी। रिवर्स रेपो में जो पैसे की जरूरत है, रिवर्स रेपो में जो पैसे की जरूरत है वो आरबीआई को है। ठीक है, आरबीआई को जब ये लगता है कि उसको पैसा चाहिए तो बैंक के पास जाता है और कहता है थोड़ा सा पैसा है दो। मतलब कि रेपो का जस्ट उल्टा रिवर्स रेपो। रेपो में बैंक जो है वो पैसा ले रहा था, रिवर्स रेपो में आरबीआई जो है वो पैसा ले रहा है। तो देखिए पूरा सिस्टम उल्टा हो जाएगा। रेपो में क्या हो रहा था कि बैंक जो है आईसीआईसीआई वो अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटी आरबीआई को दे रहा था और आरबीआई बैंक को पैसा दे रहा था। यहां पे उसका जस्ट उल्टा होगा। स्टेप नंबर वन, सपोज करिए आरबीआई जो है वो हंड्रेड रुपीज की गवर्नमेंट सिक्योरिटी दे रहा है आईसीआईसीआई बैंक को कि भाई मेरे को पैसे की जरूरत है, ये लो आप मेरे से गवर्नमेंट सिक्योरिटी और मेरे को थोड़ा सा पैसे दे दो, गवर्नमेंट सिक्योरिटी लो और मेरे को थोड़ा सा पैसे दे दो। आईसीआईसीआई ने बोला जो तुमने मेरे साथ किया था वही मैं तुम्हारे साथ करूंगा। मतलब, मतलब कि डिस्काउंट का कॉन्सेप्ट यहां पे भी आ जाएगा कि तुमने मुझे पैसा डिस्काउंट पे दिया था, तुमने मेरे को पैसा जो है कुछ कम करके दिया था, जितना इसके ऊपर अमाउंट लिखा हुआ था उससे कम पैसा मेरे को दिया था, मैं भी तुम्हारे को उससे कम पैसा दूंगा।
नाइन्टी रुपीज। कुछ दिन के बाद आरबीआई आईसीआईसीआई के पास जाता है, कहता है लो भाई नाइन्टी रुपीज और मेरे को मेरी सिक्योरिटी वापस कर दो कि आपने मुझे नब्बे रुपए दिए थे, नाइन्टी रुपीज लो और मेरे को मेरी सिक्योरिटी वापस कर दो। आईसीआईसीआई ने बोला भाई देखो आपकी सिक्योरिटी नब्बे रुपए की नहीं है, आपकी सिक्योरिटी जो है वो सौ रुपए की है, तो अगर आपको अपनी सिक्योरिटी वापस चाहिए तो आपको मुझे सौ रुपए देने होंगे। अगर आपको अपनी सिक्योरिटी वापस चाहिए तो आपको मुझे सौ रुपए देने होंगे। आरबीआई ने सौ रुपए दिए आईसीआईसीआई को, आईसीआईसीआई ने चौथे स्टेप में सौ रुपए वाली गवर्नमेंट सिक्योरिटी जो है वो वापस कर दिया आरबीआई को। और ये जो डिफरेंस है नब्बे और सौ का, कि आईसीआईसीआई ने दिए तो नब्बे थे लेकिन उसे सौ मिल गए, ये है आईसीआईसीआई का प्रॉफिट इस बार, ये है इस बार बैंक का प्रॉफिट। कि ये जो रिवर्स रेपो प्रोसेस है, ये जो रिवर्स रेपो का प्रोसेस है, इस रिवर्स रेपो के प्रोसेस में आरबीआई नहीं बल्कि बैंक जो है वो प्रॉफिट कमाएगा। मतलब कि सौ रुपए की सिक्योरिटी पे आईसीआईसीआई ने नब्बे रुपए दिए और सौ रुपए वापस लिए, ये हो गया profit of bank. Repo operation में आरबीआई प्रॉफिट कमा रहा था, लेकिन रिवर्स रेपो में जो बैंक होता है वो प्रॉफिट कमाता है, जो बैंक होता है वो प्रॉफिट कमाता है। यहां पे जो बैंक होता है वो यहां पे प्रॉफिट कमाता है। Same case one case two, दो केसेस की बात करेंगे, एक एक्सपेंशनरी और एक कॉन्ट्रैक्शनरी, एक एक्सपेंशनरी और एक कॉन्ट्रैक्शनरी। अगर हम बात करें एक्सपेंशनरी पॉलिसी की कि हमारे को मार्केट में मनी सप्लाई इंक्रीज करनी है, तो reverse repo rate जो है वो कम से कम होना चाहिए। रिवर्स रेपो जो है वो कम होना चाहिए। समझिए कैसे।
एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी का मतलब क्या होता है कि M3 इंक्रीज करना है। एक्सपेंशनरी पॉलिसी का मतलब होता है कि जो M3 मनी सप्लाई है हमारे को उसे इंक्रीज करना है। हाँ सर बिल्कुल सही कह रहे हो, M3 मनी सप्लाई इंक्रीज करना होता है एक्सपेंशनरी पॉलिसी में, बिल्कुल सही बात है। लेकिन यहां पे क्या हो रहा है समझिए, आईसीआईसीआई ने अपने नब्बे रुपए निकाल के आरबीआई को दिए। आईसीआईसीआई ये पैसा टाटा अंबानी अडानी को भी तो दे सकता था लोन के फॉर्म में। आईसीआईसीआई ने ये जो नब्बे रुपए आरबीआई को दिए, ये अगर मार्केट में देता अंबानी अडानी को तो आईसीआईसीआई का प्रॉफिट होता, उधर अंबानी अडानी को पैसा मिलता, मार्केट में M3 मनी सप्लाई इंक्रीज होता क्योंकि सैलरी आती, खर्चे होते, पैसा सर्कुलेट करता। तो आईसीआईसीआई के पास ऐसा क्या लॉजिक रहा होगा कि उसने टाटा अंबानी को ना देके ये पैसा आरबीआई को दिया? इसका लॉजिक ये रहा होगा कि आरबीआई ने बोला होगा कि मैं तुम्हारे को टाटा अंबानी से ज्यादा इंटरेस्ट दे दूंगा। मतलब कि अगर Reverse Repo Rate ज्यादा होगा, आरबीआई जो इंटरेस्ट दे रहा है, जो पैसा दे रहा है बैंक को, अगर वो ज्यादा होगा टाटा अंबानी से, तो आईसीआईसीआई ऑब्वियसली क्या कहेगा, मेरे को बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है, आरबीआई अगर मेरे को ज्यादा Reverse Repo Rate देने को तैयार है तो मैं अंबानी को पैसा नहीं दूंगा, अडानी को पैसा नहीं दूंगा, मैं आरबीआई को पैसा दूंगा। और यदि ये जो Reverse Repo Rate है अगर ये कम हो जाए कि आरबीआई का अभी मेरे को कि मैं आपको कम प्रॉफिट दूंगा टाटा अंबानी से, तो आप क्या करोगे इस केस में? बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से सोच के क्या कहोगे कि आरबीआई तो मेरे को प्रॉफिट दे नहीं रहा, तो एक काम करता हूं आरबीआई को मैं पैसा दूंगा भी नहीं, ये पैसा अब मैं अंबानी अडानी को दे देता हूं क्योंकि वो मेरे को ज्यादा बेहतर इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं। समझिए, बेसिकली यहां पे जो बैंक का प्रॉफिट हो रहा है, जो आईसीआईसीआई का प्रॉफिट हो रहा है, उसे हम क्या बोलते हैं? जो आईसीआईसीआई का यहां पे प्रॉफिट हो रहा है उसको हम सिंपली क्या बोलते हैं? Reverse Repo Rate. उसको हम बोलते हैं Reverse Repo Rate. ठीक है, अगर Reverse Repo Rate कम है, मतलब बैंक का आरबीआई को देने में प्रॉफिट कम है, तो बैंक कहेगा भाई मैं आपको नहीं दे रहा, मैं बाहर अंबानी को दे रहा हूं। अंबानी को दिया, पैसा इन्वेस्ट होगा, लोगों को सैलरी मिलेगी, M3 मनी सप्लाई इंक्रीज होगी। एक्सपेंशनरी पॉलिसी क्या कहते हैं? एक्सपेंशनरी पॉलिसी। एक्सपेंशनरी पॉलिसी का मतलब कि आप मार्केट में जो M3 मनी सप्लाई है उसको इंक्रीज कर रहे हो, M3 मनी सप्लाई को मार्केट में इंक्रीज कर रहे हो, मतलब कि अंबानी अडानी को लोन ज्यादा मिल रहा है। Reverse Repo Rate expansionary policy में कम होता है।
Getting it? ठीक है, एक बात, अगर मैं कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी की बात करूं, कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी में क्या होता है कि M3 कम करना होता है, मार्केट से पैसा खींचना होता है, अंबानी अडानी को पैसा नहीं देना, मतलब आरबीआई को पैसा ज्यादा देना है, और आरबीआई को पैसा कब दोगे? जब वो इंटरेस्ट रेट अच्छा देगा। कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी में जो Reverse Repo Rate होता है वो इंक्रीज होता है, जो Reverse Repo Rate होता है कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी में वो हमेशा इंक्रीज होता है। जो भी कॉन्ट्रैक्शनरी मॉनेटरी पॉलिसी होती है, कॉन्ट्रैक्शनरी मॉनेटरी पॉलिसी में जो Reverse Repo Rate होता है वो हमेशा इंक्रीज होता है। मतलब कि आरबीआई ये बोल रहा है कि मैं आपको बेहतर इंटरेस्ट रेट दूंगा अंबानी अडानी से, आप ये सारा पैसा मुझे दे दो, उन्हें मत दो। अब आईसीआईसीआई अगर सारा पैसा जो अंबानी अडानी को लोन में देने के लिए रखा था वो आरबीआई को दे देगा, क्योंकि Reverse Repo Rate बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गया, आरबीआई कह रहा है कि मैं आपको सारा प्रॉफिट दे दूंगा। अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो आईसीआईसीआई सारा पैसा जो अंबानी अडानी के लिए रखा था वो आरबीआई को दे देगा। और इस केस में क्या होगा? इस केस में यह होगा कि M3 मनी सप्लाई जो मार्केट में कम हो जाएगी, क्योंकि अंबानी अडानी को पैसा मिला नहीं, अंबानी अडानी को लोन में पैसा मिला नहीं, आगे सैलरी वगैरह गई नहीं, तो ऐसे में आरबीआई जो है उसको सारा पैसा मिल जाएगा, M3 मनी सप्लाई कम हो जाएगा। कॉन्ट्रैक्शनरी मॉनेटरी पॉलिसी। तो रिवर्स रेपो क्या है? Contractionary and expansionary monetary policy. हमने क्या देखा कि ये जो एलएएफ होता है इसके अंदर रेपो और रिवर्स रेपो, रेपो में जो प्रॉफिट हो रहा है वो आरबीआई को हो रहा है, और रिवर्स रेपो में जो प्रॉफिट हो रहा है वो बैंक को हो रहा है, जैसे कि ICICI, SBI. Expansionary and contractionary policy, reverse repo rate.
यहां पे देखिए कि हमने एक चीज तो देख ली कि ये जो आरबीआई ने गवर्नमेंट सिक्योरिटी दी सौ रुपए की और आईसीआईसीआई ने नाइन्टी रुपीस दिए, ये डिस्काउंट पे इशू हो रही है। यहां पे वो वाला कॉन्सेप्ट दोबारा से लगता है कि जब आप सिक्योरिटी रिडीम करने आए, जब आप सिक्योरिटी वापस खरीदने आए, जब आप सिक्योरिटी रिडीम करने आए, तो उस टाइम पे फेस वैल्यू के ऊपर रिडेम्पशन होगा। जो आप सिक्योरिटी वापस खरीद रहे हो वो फेस वैल्यू पर खरीदोगे, security will be redeemed at par. Issued at discount to the face value, issued at discount to the face value and redeemed at par. Liquidity adjustment facility. एक चीज और ध्यान रखेंगे कि ये रेपो और रिवर्स रेपो के अंदर जितने भी लोन्स लिए दिए जाते हैं वो मोस्टली शॉर्ट टर्म लोन्स होते हैं। जितने भी लोन्स यहाँ पे लिए दिए जाते हैं, चाहे आरबीआई बैंक को लोन दे रहा हो या बैंक आरबीआई को लोन दे रहा हो, they are mostly short term loans, they are mostly short term loans, short term loans होते हैं वो, राइट। तो हमने कैश रिजर्व रेशियो देखा, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो देखा, रेपो देखा, रिवर्स रेपो देखा, और उसमें लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी क्या होता है वो हमने डिटेल में कवर किया। यहां पे एक छोटी सी बात मैं आपको बताना चाहूंगा। नाइनटीन नाइंटीज में एक दौर ऐसा हुआ करता था, मैंने आपको बताया ऑलरेडी कि जो एसएलआर और सीआरआर होते हैं ये एनडीटीएल के ऊपर कैलकुलेट होते हैं कि एनडीटीएल का कुछ परसेंटेज जो है वो सीआरआर एसएलआर के फॉर्म में होता है, एनडीटीएल का कुछ परसेंटेज जो है वो सीआरआर एसएलआर के फॉर्म में होता है। हाँ सर ठीक बात है, ठीक है। ऐसे में क्या हो रहा है कि बैंक का जो एनडीटीएल है, बैंक का जो एनडीटीएल है उसका कुछ परसेंटेज एसएलआर सीआरआर में नाइनटीन नाइंटीज में ये दोनों मिला के 43% हुआ करते थे, अप्रॉक्सली 43 से 50% के बीच में हुआ करते थे। मतलब कि सरकार ने इतना तगड़ा रेगुलेशन कर रखा था बैंक्स का कि बैंक के पास जितना पैसा आ रहा है उसमें से 50% पैसा गवर्नमेंट सिक्योरिटी और आरबीआई के पास रखवाना होगा बैंक्स को, और उनके पास लोन में देने के लिए सिर्फ और सिर्फ पचास रुपए बचते थे, जिसकी वजह से इकोनॉमी ग्रो नहीं कर पा रही थी। बैंक के पास पैसा बचता ही नहीं था, सारा पैसा आपको आरबीआई और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के फॉर्म में देना पड़ता था, क्योंकि एसएलआर और सीआरआर मिला के जो रिजर्व रेशियोज थे आपके वो 43 से 50% के थे। और मैंने आपको क्या बताया कि जो मनी मल्टीप्लायर है वो हमेशा रिजर्व रेशियोज का उल्टा होता है। जो मनी मल्टीप्लायर होता है वो हमेशा रिजर्व रेशियोज का उल्टा होता है, that is always inverse of the reverse ratios. तो जब ये रिजर्व रेशियोज इतने ज्यादा हाई हो गए थे, जब रिजर्व रेशियोज जो है 43 से 50% तक हो गए थे, जब रिजर्व रेशियोज इतने ज्यादा हाई हो गए थे, तो ऐसे में क्या हुआ कि जो मनी मल्टीप्लायर है वो कम होने लगा। बैंकों ने बोलना शुरू करा सरकार को कि सर ये जो आप इतना ज्यादा यहाँ पे रिजर्व रेशियो रख रहे हो बहुत ज्यादा है, ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए, और ऐसे में आपको मनी मल्टीप्लायर के ऊपर ध्यान देना चाहिए। फिर सरकार ने एक कमेटी बनाई जिसको कहते हैं Narasimham committee. Narasimham committee, banking के ऊपर ये नरसिम्हम कमेटी बनाई गई, और ये जो नरसिम्हम कमेटी है इसके कहने पर सरकार ने एसएलआर और सीआरआर को कम करके यहां पे अराउंड 22% करा। ये चीज आप ध्यान रखेंगे कि जो एसएलआर और सीआरआर है पहले ये अप्रोक्सीमेटली 43 से 48% के बीच में सर्कुलेट करता था, लेकिन फिर नरसिम्हम कमेटी बनाई गई, उसके कहने पे रिजर्व रेशियोज को कम किया गया, ये सीआरआर एसएलआर को कम किया गया, और जब ये सीआरआर एसएलआर कम हुए तो उससे बैंक्स के पास ज्यादा पैसा बचने लगा कैश के फॉर्म में, बैंक्स के पास ज्यादा पैसा बचने लगा कैश के फॉर्म में, जिससे कि बैंक्स लोन के फॉर्म में ज्यादा पैसा आगे सर्कुलेट कर पाए। तो ये एक एनालिसिस है छोटा सा एसएलआर और सीआरआर का, जो आप ध्यान रखेंगे यहाँ पे। तो आज के वीडियो में हमने बात करी about CRR, SLR, contractionary expansionary policy, liquidity adjustment facility. और लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के अंदर भी हमने दो तरीके के फैसिलिटीज की बात करी, एक रेपो और एक रिवर्स रेपो। हमने देखा कि दोनों में ही किस प्रकार से जो सिक्योरिटीज हैं वो डिस्काउंट पे इशू होती हैं और रिडीम की जाती हैं पार एट फेस वैल्यू। और हमने देखा कि रेपो ऑपरेशंस में आरबीआई को प्रॉफिट होता है, रिवर्स रेपो ऑपरेशंस में बैंक्स को प्रॉफिट होता है। कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी में हम दोनों का रेट इंक्रीज कर देते हैं जैसा कि आज की तारीख में चल रहा है, और एक्सपेंशनरी पॉलिसी में दोनों को कम कर देते हैं जैसा कि कोविड लॉकडाउन के टाइम पे किया गया था। आज की मजदूरी रुकेगी यहीं पे, मिलेंगे अगले वीडियो में जहां पे और इकोनॉमी के कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे। Let's crack it.